अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक मज़ेदार, जायकेदार और ऑथेंटिक तरीके से बना हुआ कोरमे की रेसिपी। ये किसी ख़ास मौके पर, या दावत के मौके पर या कोई ख़ास मेहमान आए तो इसे एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। ये बनाने में बहुत ही आसान है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बनकर तैयार होती है। तो एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करें और मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करें। यहाँ पर सबसे पहले मैंने 500 ग्राम मटन लिया है, इसे अच्छे से मैंने वॉश कर लिया था। अब एक कुकर के अंदर मैं 2 बड़े चम्मच ऑयल ऐड करूँगी और इसे अच्छे से गर्म होने दूँगी। ऑयल की क्वांटिटी हमें थोड़ा ज़्यादा रखना है, इससे जो हमारा गोश्त है बहुत ही सिल्की जैसा बनकर तैयार होगा। इसी के साथ इसमें कुछ खड़े गरम मसाले ऐड करेंगे। इसी के साथ 2 से 3 तेज़ पत्ते ऐड करेंगे और इन सबको हमें खुशबू आने तक हमें इसे थोड़ा सा भून लेना है। तो देखिए फ्रेंड, हमारे जो गरम मसाले हैं वो अच्छे से भून चुके हैं। अब इसी में हमारा जो मटन है हम इसमें ऐड कर लेंगे। और इसे हमें अच्छे से स्टर करते हुए हमें मटन को भून लेना है। हमारे जो ऑयल के अंदर इसे अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है। इसी के साथ मैं इसमें एक मीडियम साइज़ की बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करूँगी और इसी में थोड़ा सा हम नमक भी ऐड कर लेंगे। इसी के साथ इसमें थोड़ी सी हल्दी पाउडर ऐड करेंगे, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर लेंगे और इसी के साथ मैंने एक मीडियम साइज़ का टमाटर बारीक कट करके रखा था, वो भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। और इन सब मसालों को हमें 5 से 10 मिनट तक हमें ऐसे ही इसे हमें भून लेना है। तो देखिए फ्रेंड, ये अच्छे से भून चुका है और जो मॉइस्चर है मटन का वो भी अच्छे से निकल रहा है। इसे एक बार अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसे हमें कुकर ढक्कन लगाकर हमें इसे 4 से 5 सीटी आने तक हमें कुक कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड, 4 से 5 सीटी हो चुकी है। हमारा जो मटन है वो 80% तक अच्छे से कुक हो चुका है। एक अब बड़े बर्तन लेंगे, इसमें मैंने एक बड़ा चम्मच ऑयल ऐड किया था, इसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। इसी के साथ इसमें मैंने एक मीडियम साइज़ की स्लाइसेस में कटी थी प्याज, वो भी इसमें ऐड कर लेंगे और इसे हमें अच्छे से भून लेना है। तो देखिए फ्रेंड, हमारी प्याज अच्छे से भून चुकी है। इसमें 1 से 1.5 चम्मच मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है, इसके भी हमें रॉ स्मेल निकलने तक अच्छे से भून लेना है। इसी के साथ मैं इसमें 1 बड़ा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ऐड करूँगी, हाफ टी स्पून इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे। इसी के साथ 1 छोटा चम्मच मैं इसमें कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर ऐड करूँगी।
और सब मसालों को हमें अच्छे से मिक्स करते हुए अच्छे से भून लेना है। आप चाहे तो इसे चिकन में भी बना सकते हैं, ये चिकन में भी बहुत ही बेहतरीन बनकर तैयार होता है। इसी में थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इस सब मसालों को अच्छे से हमें भून लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, सारे मसाले अच्छे से कुक हो चुके हैं। इसी में हमारा जो मटन है वो भी हम इसमें ऐड कर लेंगे और इसे भी स्टर करते हुए हमें अच्छे से भून लेना है। फ्लेम को लो से मीडियम पे ही रखना है। इसे स्टर करते हुए हमें अच्छे से भून लेना है। इसे हमें मसालों को और गोश्त को हमें कंबाइन होने के लिए आठ से दस मिनट लगेंगे। इसे अच्छे से हमें लो से मीडियम पे फ्लेम पे रखते हुए हमें कुक कर लेना है। इसी में मैं थोड़ा सा इसमें गरम मसाला पाउडर ऐड करूँगी और इसे भी अच्छे से हमें स्टर कर लेना है। इसी के साथ मैंने एक कप फेंटा हुआ दही रखा था, वो भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। और इन सब मसालों को हमें अच्छे से अभी लो मीडियम फ्लेम पे रखते हुए पाँच से दस मिनट तक अच्छे से कुक कर लेना है। जो दही का मॉइस्चर है वो भी इसमें निकलेगा अभी, तो इसे में हम अच्छे से कुक कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, हमारे जो मसाले हैं वो गोश्त में अच्छे से कंबाइन हो चुके हैं और जो ऑयल है वो भी अच्छे से सेपरेट हो रहा है। इसे हमारा जो मसाला है वो भी अच्छे से कुक हो चुका है। इसी के साथ मैं इसमें दो हरी मिर्ची ऐड करूँगी। इसी के साथ मैं इसमें धनिया और थोड़ा से इसमें मैंने पुदीना लिया था, वो भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। और इन सबको अच्छे से हमें मिक्स कर लेना। अभी इसे लो फ्लेम पे रखते हुए हमें पाँच मिनट तक कुक कर लेना है। आप अपने हिसाब से इसमें पानी ऐड करें, इसमें ज़्यादा पानी नहीं पड़ता है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो कोरमा है वो बनकर रेडी है। तो एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाता है और खाने में बहुत ही जायकेदार लगता है। तो एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स और मुझे अपना फीडबैक ज़रूर दें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।